गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education में। तो आज टेंथ जून है 2020, Dainik Jagran का कंप्लीट न्यूज़ एनालिसिस करेंगे जो UPSC और STATE PCS point of view से इंपॉर्टेंट होगा, रिलेवेंट होगा। साथ ही साथ UPSC के लिए किस तरह से ये रिलेवेंट हो सकता है, किस तरह से मेंस के लिए रिलेवेंट हो सकता है, किस तरह से न्यूज़ के लिए रिलेवेंट हो सकता है और किस तरह से हम इसका नोट बना सकते हैं, उस पर भी थोड़ा सा डिस्कस करेंगे लास्ट में, राइट। लेकिन उससे पहले जो आज का क्वेश्चन है उस क्वेश्चन पे हम चलते हैं। देखो, कल हमने डिस्कस किया था क्वेश्चन और ये एक बेसिक क्वेश्चन है जो आपको पता होना चाहिए। कल हमने न्यूज़ एनालिसिस में डिस्कस किया है, आपको जानकारी होनी चाहिए। दिल्ली को संघ राज्य का दर्जा, दिल्ली को केंद्र शासित प्रदेश का जो दर्जा है किस संविधान संशोधन के द्वारा दिया गया? तो पहला जो है ऑप्शन ए सिक्सटी सिक्स संविधान संशोधन, छियासठवीं संविधान संशोधन, बी सड़सठवीं संविधान संशोधन, सी अड़सठवीं संविधान संशोधन और डी सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट उनसठवीं संविधान संशोधन। ठीक है, तो आपको इसका जवाब सबसे पहले हमें पॉज करके, जो वीडियो देख रहे हो आप, पहले पॉज कर दो, इसका जवाब हमें दे दो और उसके बाद आगे मूव करना। देखो, ये जो न्यूज़ है फर्स्ट न्यूज़, ये निश्चित तौर पे हमारे लिए इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, लेकिन पेपर में अभी लगातार इसको लेकर के दे रहा है, डेली इस पे न्यूज़ आता है, तो डेली पढ़ना भी ज़रूरी नहीं है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जानकारी होनी चाहिए कि चीन और इंडिया का क्या संबंध है, और इस संबंध की शुरुआत होती है 1950 के आसपास से, 1950 से लेकर के वर्तमान तक चीन और इंडिया का क्या संबंध रहा है। साथ ही साथ आपको ये पता होना चाहिए कि चीन और इंडिया के बीच में क्या-क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या-क्या सकारात्मक पक्ष है, कहाँ-कहाँ चीन और इंडिया के बीच में सहयोग का पक्ष दृष्टिगोचर होता है और कहाँ-कहाँ दोनों के बीच में डिस्प्यूट होता है, कहाँ-कहाँ निगेटिव है, भले वो ट्रेड को लेकर के निगेटिव है, बॉर्डर को लेकर के निगेटिव है, पाकिस्तान को लेकर के निगेटिव है, या अन्य जगह भारत या चीन के बीच में जो निगेटिव प्रोस्पेक्ट है, दोनों को आपको देखना होगा मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से लोकेशन अधिक इंपॉर्टेंट है इस बार आपके लिए, जैसे गलवान घाटी हो गया, देखो गलवान घाटी या गलवान घाटी ये हो गया, पेगांग तोसो मोरीरी झील जिसके बारे में हमने डिस्कस किया था, ये झील रामसर साइट के अंतर्गत भी आता है। भारत का एक रामसर साइट भी है पेगांग तोसो मोरीरी झील, जो इंडिया और चाइना के बीच में आता है, राइट। तो ये सब जो लोकेशन है, ये लोकेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, UPSC 2020 में क्वेश्चन पूछ देगा। और साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि जो पाकिस्तान के राष्ट्रपति, सॉरी चीन के जो राष्ट्रपति थे इंडिया आए थे शी जिनपिंग, वो महाबलीपुरम गए थे।
चेन्नई के महाबलीपुरम गए थे। और तो आपको ये पता होना चाहिए, आपको हिस्ट्री से इसको कनेक्ट करो आप, कि महाबलीपुरम की जो मंदिर है उसकी स्थापना किसने की थी, महाबलीपुरम मंदिर का इतिहास क्या रहा है। तो इस तरह से आर्ट एंड कल्चर से भी आप कोरिलेट कर सकते हो, वहाँ से भी यूपीएससी क्वेश्चन देगा। नरसिंह वर्मन द्वितीय से भी आपको यूपीएससी क्वेश्चन दे सकता है, पल्लव वंश से भी क्वेश्चन यूपीएससी दे सकता है। और कहीं ना कहीं ये सारा का सारा कोरिलेटेड है चीन से, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन हमें डिस्कस करना। पहले तो न्यूज़ पे चलते हैं कि न्यूज़ क्या है। न्यूज़ ये है कि हमारे देश में जितने एमएसएमई हैं, उस एमएसएमई में 99% एमएसएमई जो है, 99% एमएसएमई माइक्रो इंडस्ट्रीज में आता है। तो माइक्रो क्या होता है, स्मॉल क्या होता है और मीडियम इंडस्ट्रीज क्या होता है, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन ये जानो कि 99% MSME are under in micro industries in India, right. तो ऐसी कंडीशन में माइक्रो माइक्रो इंडस्ट्रीज क्या हो गया, जैसे पान का दुकान हो गया, जैसे एक ठेला वाला दुकान हो गया, जैसे एक छोटा सा कोई दुकान हो गया, तो वो माइक्रो इंडस्ट्रीज के अंतर्गत आएगा। जैसे एक बुक स्टॉल हो गया। तो ऐसे लोगों को जिसके पास मान लो मॉर्गेज करने के लिए कोई संपत्ति नहीं होती है, जैसे मान लो आपको लोन चाहिए अगर, तो आप बैंक के पास जाओगे और बैंक को बोलोगे कि मुझे 5 लाख रुपए का लोन चाहिए। बैंक बोलेगी ठीक है हम आपको लोन दे देंगे, लेकिन 5 लाख की जो संपत्ति है, नॉन मूवेबल संपत्ति, वो हमें दीजिए। नॉन मूवेबल संपत्ति मतलब होता है कि जैसे आप ज़मीन हो गया, ज़मीन का पेपर हमें दे दीजिए 5 लाख का, तब जाकर हम आपको लोन देंगे। ये कंडीशन होता है बैंक का। तो ऐसे कंडीशन में जो ठेला वाला मान लो, जो चाय वाला है, जो टोकरी वाला है, जो गरीब लोग हैं, उनके पास इस तरह की संपत्ति नहीं है, तो उसको लोन कैसे मिलेगा? उसको लोन कैसे मिलेगा? इसके लिए सरकार ने एक योजना लेकर आई है और इसका नाम है emergency credit line guarantee scheme. देखो ये नाम है emergency credit line guarantee scheme, जिसके तहत 3 लाख करोड़ का जो है लोन दिया जाएगा एमएसएमई सेक्टर को। और एमएसएमई का 99% एमएसएमई आता है माइक्रो इंडस्ट्रीज़ में, तो निश्चित तौर पे माइक्रो इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज़ को भी इससे बहुत अच्छा फायदा होगा, राइट। इशू क्लियर है? ये जो, ये जो न्यूज़ है, न्यूज़ आपको क्लियर हो गया। अब देखो यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होना चाहिए कि न्यूज़ का बैकग्राउंड क्या है, आखिर माइक्रो इंडस्ट्रीज क्या होता। यूपीएससी हमेशा बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन पूछता है। माइक्रो इंडस्ट्रीज क्या होता है, मीडियम इंडस्ट्रीज क्या होता है, राइट। तो इस पर हम चलते हैं।
देखो इधर डेफिनेशन हाल फिलहाल में काफ़ी चेंज हुआ है, लेकिन जो फाइनल डेफिनेशन आज जो हम डिस्कस करेंगे वही है। माइक्रो इंडस्ट्रीज जो है वैसे इंडस्ट्रीज जिसमें इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम होना चाहिए और टर्नओवर उसके पाँच गुना, यानी पाँच करोड़ से कम होना चाहिए एक वर्ष का। इन्वेस्टमेंट एक करोड़ से कम एक वर्ष का और टर्नओवर पाँच करोड़ से कम एक वर्ष का होना चाहिए, उसे माइक्रो इंडस्ट्रीज कहा जाएगा। स्मॉल इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट टेन करोड़ से कम होना चाहिए और इन्वेस्टमेंट टेन करोड़ से कम होगा तो टर्नओवर उसका पाँच गुना यानी पचास करोड़ से कम होना चाहिए। और मीडियम इंडस्ट्रीज इन्वेस्टमेंट पचास करोड़ से कम होना चाहिए, राइट, और टर्नओवर इसका पाँच गुना यानी ढाई सौ करोड़ से कम होना चाहिए। तो इस इंडस्ट्रीज को कहा जाता है माइक्रो मीडियम इंडस्ट्रीज। क्लियर है? माइक्रो, स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्रीज क्या हो गया। और किसी कंपनी का अगर टर्नओवर पचास करोड़ से मान लेते हैं कि ढाई सौ करोड़ से अधिक है, मान लो तीन सौ करोड़ का टर्नओवर है, तो वो क्या हो गया, वो बिग इंडस्ट्रीज हो गया, वो बिग इंडस्ट्रीज हो गया, वो एमएसएमई के कैटेगरी में नहीं आएगा। तो थोड़ा सा डाटा भी मैं दे देता हूँ, आप इस डाटा को कोट कर लें, जा कर के अपने नोट में लिख लें, काम देगा आपको। एटीन नाइनटीन का आंकड़ा के अनुसार एमएसएमई भारत में लगभग 6.3 करोड़ संयंत्र हैं, यानी 6.34 करोड़, 6.34 करोड़ यानी 6 करोड़ 34 लाख एमएसएमई इंडिया में विद्यमान है जो काम कर रहे हैं। वर्तमान में एमएसएमई में लगभग 11 करोड़ लोगों को रोजगार प्रोवाइड करता है, 11 करोड़ लोगों को रोजगार प्रोवाइड करता है। 6.34 करोड़ संयंत्र हैं एमएसएमई का देश में, और इसका जो एमएसएमई जितना है उसमें 99.5% एमएसएमई, हमने पहले भी आपको बोला 99.5% एमएसएमई माइक्रो इंडस्ट्रीज में आते हैं। एमएसएमई में जो है 66% उद्यम समाज के निचले तबके का होता है। निचला जो समाज का वर्ग है, जो दबे कुचले वर्ग हैं, वो 66% एमएसएमई को संचालित करते हैं। 12.5% एससी है, 4.1% एसटी और 49.7 लगभग 50% एमएसएमई का संचालन अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के द्वारा किया जाता है। तो इस तरह से सामाजिक स्थिति के बारे में भी लिखना होगा कि सामाजिक स्थिति को किस तरह से हम बेहतर कर रहे हैं। तो आप एमएसएमई का उदाहरण दे सकते हैं कि एमएसएमई के माध्यम से भी देश की सामाजिक स्थिति हम बेहतर कर रहे हैं। देखो, उम्मीद है कि इस क्वेश्चन से, इस जो ये टॉपिक है, ये जो न्यूज़ है, इस न्यूज़ से पूरा बैकग्राउंड आपका क्लियर हो गया होगा। और इसी तरह से आपको पढ़ना, इसी तरह से आपको नोट बनाना। ये सब न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। नॉर्मली पॉलिटिकल न्यूज़ हमारे लिए कभी इंपॉर्टेंट नहीं होता।
ओके, सीएए का विरोध ममता को भारी पड़ी शाह। पॉलिटिकल स्टेटमेंट है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है, लेकिन जो ये सीएए है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, काफ़ी डिस्प्यूटेड एक्ट रहा है और काफ़ी समय तक देश में आंदोलन चला है इसको लेकर के। तो इसके बारे में थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट हम डिस्कस करेंगे। देखो, सबसे पहली बात तो याद रखना, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो संशोधन करता है वो नागरिकता अधिनियम 1955 में संशोधन करता है। सिटीजनशिप एक्ट 1955 में संशोधन करता है और इसमें बेसिकली दो प्रोविज़न किया गया। एक प्रोविज़न के बारे में आप लोग को पता होगा, मैक्सिमम लोगों को जानकारी है, लेकिन दूसरे प्रोविज़न के बारे में लोगों को बहुत कम जानकारी है। ओके, इसका बेसिक प्रोविज़न क्या है उस पर हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं और काफ़ी इम्पॉर्टेंट ये न्यूज़ है। 19 में खास करके 2019 में खास करके ये काफ़ी चर्चा में रहता था और डेली इस पे पेपर में कुछ ना कुछ आता था। तो देखो, इसका बेसिक प्रोविज़न याद रखो, सिटीजनशिप एक्ट 1955 में ये संशोधन करता है। सेकंड, एक डेट रखा गया है और वो डेट है 31 दिसंबर 2014, यानी पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, तीन देश याद रखना, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान। इस देश से आने वाले व्यक्ति जो 31 दिसंबर 2014 तक भारत में आ चुके हैं उन्हें ही नागरिकता मिलेगी। क्लियर है? 31 दिसंबर 2014 तक। ऐसा नहीं कि मान लो कल व्यक्ति कोई पाकिस्तान से आता है और बोलता है कि हमें नागरिकता दो, आपने सिटीजनशिप एक्ट में संशोधन किया उसके तहत हमें नागरिकता दो, तो उसे नागरिकता नहीं मिलेगी। नागरिकता उसे ही मिलेगी जो 31 दिसंबर 2014 तक भारत की धरती पे आ चुका था। जो कम्युनिटी है, किस कम्युनिटी को नागरिकता मिलेगी? हिंदू को मिलेगी, सिख को मिलेगी, बौद्ध को, जैन, पारसी, ईसाई, यानी गैर मुस्लिम लोगों को जो 31 दिसंबर 2014 तक भारत की धरती पे आ चुके थे, जो विस्थापित थे, जो उत्पीड़ित थे, उसे नागरिकता भारत सरकार देगी। मान लो एक पाकिस्तान का कोई मुस्लिम है, वो अगर इंडिया आना चाहता है या विश्व के किसी भी देश का कोई भी नागरिक इंडिया आना चाहता है, तो उसके बाद उसे नागरिकता कैसे मिलेगी? तो इसका एक बेसिक प्रोविज़न है और वो प्रोविज़न है, जैसे आपको याद होगा कि पाकिस्तान के एक सिंगर है जिसको भारत की नागरिकता मिली है, तो उसका बेसिक प्रोविज़न क्या है? वो प्रोविज़न है कि 11+1, यानी जो व्यक्ति विदेश का कोई भी व्यक्ति, किसी भी जाति धर्म समुदाय का व्यक्ति इंडिया में 11 वर्ष रह चुका है और पिछले एक वर्ष से लगातार भारत में रह रहा है तो वो नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकता है। I repeat, इस चीज़ को ध्यान से सुन लो, इसको समझ लो, इंपॉर्टेंट है। विदेश का कोई भी व्यक्ति, पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, बांग्लादेश हो, कोई भी व्यक्ति किसी भी जाति धर्म का, इंक्लूडिंग मुस्लिम, अगर वो इंडिया में 11 वर्ष रह चुका है और पिछले एक वर्ष से लगातार भारत में रह रहा है तो उसे नागरिकता मिलेगी। ये प्रोविज़न नागरिकता अधिनियम 1955 में ही किया गया था। तो यहाँ पे संशोधन क्या किया गया? तो यहाँ पे संशोधन किया गया है फाइव प्लस वन कि ये जो छः कम्युनिटी है, तीन देश के ये जो छः कम्युनिटी है, छः धर्म के लोग हैं जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के हैं, पिछले पाँच वर्ष से भारत में, पाँच वर्ष भारत में रह चुके हैं और पिछले एक वर्ष से लगातार भारत में रह रहे हैं, तो वो नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी अब ग्यारह के जगह उनको महज पाँच वर्ष कर दिया गया। यानी ग्यारह वर्ष एक व्यक्ति इंडिया में रहता है तब नागरिकता के लिए अप्लाई करता है जनरल व्यक्ति। वहीं इन लोगों को छूट दिया गया है कि ग्यारह के जगह पाँच वर्ष इंडिया में रहिए और पिछले एक वर्ष से लगातार इंडिया में रह रहे हैं, आप नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकते हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट में, राइट। तो आखिर मान लो कि भारत में अगर ये लोग आ चुके हैं तो एक व्यक्ति भारत में अगर विस्थापित हैं, पाकिस्तान से मान लो उत्पीड़ित लोग हैं, दूसरे वो, वो हो सकते हैं जो घुसपैठिया हो सकते हैं, जो मान लो जासूसी करने के लिए पाकिस्तान से इंडिया में आए हैं, तो उन दोनों में सरकार किस तरह से भेद करेगी? इसके लिए सरकार दो प्रोविज़न है। एक प्रोविज़न है विदेशी अधिनियम 1948 तथा पासपोर्ट भारत में प्रवेश अधिनियम 1920। ये जो दो एक्ट है, इस दो एक्ट के माध्यम से सरकार आइडेंटिफाई करेगी कि एक व्यक्ति जो घुसपैठिया है और एक व्यक्ति जो उत्पीड़ित है, जिसे धर्म के आधार पर उत्पीड़न हुआ है। क्लियर है? इसी दोनों के आधार पर सरकार डिसाइड करेगी। और याद रखना, जो उत्पीड़ित व्यक्ति है जिसे प्रताड़ित किया गया है उसे ही नागरिकता मिलेगी, घुसपैठिए को हम नागरिकता नहीं देंगे। उसके बाद जो ये एक्ट है सी ए ए जो है, ये छठी अनुसूची में जो शामिल है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, उसका जो आदिवासी एरिया है वहाँ पे ये लागू नहीं होगा। यानी वहाँ पे अगर कोई व्यक्ति आकर बसता है मान लो बांग्लादेश से, तो उसे नागरिकता नहीं मिलेगी। तो ये तो फर्स्ट अधिनियम था। जो सी ए ए में जो संशोधन किया गया है, एक संशोधन यह था जो हमने डिस्कस किया है। सेकेंड संशोधन बहुत कम लोगों को जानकारी होती है, ये भी आप जानकारी रखो कि जो सेकेंड संशोधन किया गया है ओ सी आई को लेकर के किया गया।
ओसीआई क्या होता है? ओसीआई मतलब होता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। वैसे व्यक्ति जो विदेश में रह रहे हैं, राइट, उसे कहा जाता है ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया। जैसे हाल फिलहाल में एक व्यक्ति को जो पश्चिम बंगाल के हैं उसे नोबेल, नोबेल प्राइज मिला है, मैं नाम भूल रहा हूँ, I guess Abhijit Banerjee, right. तो अभिजीत बनर्जी ओसीआई कार्ड धारक हैं, वो विदेश में रह रहे हैं काफ़ी समय से और उन्हें वहाँ की नागरिकता मिल चुकी है। तो वैसे लोग जो मान लो विदेश में रह रहे हैं, वहाँ की नागरिकता मिल चुकी है, उसे ओसीआई कार्ड दे दिया जाता है और इस कार्ड के माध्यम से आप इंडिया में आसानी से आ सकते हैं। आपको एयरपोर्ट पर उतनी चेकिंग नहीं होगी और आपको जो है इंडिया आने में ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, इमीडिएटली आप आ सकते हैं, आपको बहुत सारे फॉर्मेलिटीज़ पूरा नहीं करना होगा। तो इसमें जो सेकंड प्रोविज़न किया गया है कि ओसीआई को रद्द करने का प्रोविज़न किया गया है और एक आधार जिसके आ, आ, जिसके आधार पे ओसीआई को रद्द किया गया है, रद्द किया जा सकता है, यानी आपको जो ओसीआई कार्ड दिया है उसको रद्द करने का प्रोविज़न किया गया है सी ए ए ट्वेंटी ट्वेंटी में। और वो आधार है कि यानी आप सरकार के किसी प्रावधान का, केंद्र के किसी प्रावधान का उल्लंघन करते हैं। मान लो कि आप विदेश में रह रहे हो, सरकार ने आपको ओसीआई कार्ड दिया है, आप कभी भी इंडिया आ सकते हो और पता चल रहा है कि आप इंडिया आकर इंडिया की आलोचना कर रहे हैं, इंडिया के किसी एक्ट का जो है आप राइट किसी एक्ट का उल्लंघन कर रहे हैं, तो ऐसे कंडीशन में सरकार जो है आपका ओसीआई कार्ड रद्द कर सकता है, यानी आपको इंडिया आने के लिए फिर बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करनी होगी। क्लियर है? ये दो बेसिकली संशोधन किया गया था सी ए नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, उन्नीस सॉरी सी ए दो हज़ार उन्नीस में। तो देखो <clears throat> ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है हमारे लिए, ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है। गृह मंत्री का स्टेटमेंट भले ही है, लेकिन ये पॉलिटिकल रैली में बोल रहे हैं, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन सी ए ए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये जो है सी ए ए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में बेसिक आपको पता होना चाहिए और उम्मीद है कि बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। देखो, सीमा के हिस्से में हिस्से से कभी घुसपैठ नहीं कर सका चीन। यहाँ जो है देखो, ये जो है पिथौरागढ़ जिला है और वहाँ पे आईटीबीपी के जवान हैं। तो थोड़ा सा चुप हम डिस्कस करेंगे आर्म्ड फोर्स के बारे में, थोड़ा सा बेसिक आपको पता होना चाहिए आईटीबीपी के बारे में भी।
तो central armed police force, central armed police force C A P F, normally लोगों को कंफ्यूजन होता है कि ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत नहीं आता है। Indian army ministry of defence के अंतर्गत आता है, लेकिन सी ए पी एफ जो है सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत नहीं आता है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसको याद रख लेना, इसको नोट कर लेना। इसका सात विंग है, इसके सात विंग है और सातों ही विंग आता है होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत। बीएसएफ का आपने नाम सुना होगा, central CRPF central reserve police force का नाम सुना होगा, central industrial police force CISF का नाम सुना होगा, असम राइफल, उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी गार्ड एनएसजी जो है, सशस्त्र सीमा बल एसएसबी है और Indo Tibetan border police force ITBP के जवान। तो ये सातों के सातों जो पार्ट हैं वो हैं आर्म्ड फोर्स के, और आर्म्ड फोर्स आता है होम मिनिस्ट्री के अंतर्गत यानी गृह मंत्रालय के अंतर्गत। आईटीबीपी की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1962 में। अब देखो, आपको इतना याद नहीं रखना कि कब शुरुआत हुई थी, बस आप ये याद रखो कि आईटीबीपी जो है वो चाइना को प्रोटेक्ट करता है। चाइना को जो बॉर्डर, इंडिया का जो चाइना से सटा हुआ बॉर्डर है उसको प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी है आईटीबीपी के जवान को। और आईटीबीपी उन्नीस सौ बासठ में क्यों स्थापना होगा भाई? क्योंकि उन्नीस सौ बासठ में हमारा युद्ध हुआ था आपको चीन के साथ। तो इस तरह से कोरिलेट अगर आप कर लोगे कि उन्नीस सौ बासठ में चीन के साथ युद्ध हुआ और उसके बाद आईटीबीपी की स्थापना हुई, तो आप कोरिलेट करके पढ़ोगे, अच्छा लगेगा आपको। चीन के साथ जो है thirty four hundred eighty eight metre <clears throat> लगभग पैंतीस सौ किलोमीटर का बॉर्डर है चीन के साथ, उसको प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी वो है आईटीबीपी के जवानों पे, जिसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली। देखो ये सब इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, इसलिए इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। चलो आज का आर्टिकल हमारे लिए <clears throat> आज का आर्टिकल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा लंबा वीडियो हो सकता है, लेकिन अंतिम तक वीडियो देखना क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज का। तो देश के नाम पे कई बहस। देखो भारत को इंडिया कहा जाए, इसको लेकर के पीआईएल दाखिल किया गया था सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल उसको होल्ड कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी उस पर कोई डिसीजन नहीं दिया। तो यहाँ पे जो राइटर है उसका पॉइंट है कि भारत को इंडिया कहा जाए, इसके पक्ष में कुछ उन्होंने बात कही है। हम भारत को इंडिया क्यों नहीं, भारत को इंडिया कहा जाए इसके विपक्ष में, सॉरी सॉरी ये जो राइटर है इन्होंने कहा है कि भारत जो है भारत ही नाम रखा जाए, इंडिया नहीं कहा जाए, उसके पक्ष में कुछ बातें कही हैं। हमने कुछ पॉइंट आपके लिए लाया है जहां पे हम यह डिस्कस करेंगे कि भारत को इंडिया कहा जाए ये भी ज़रूरी है कैसे, और उसके बाद जो है आपका आंसर समृद्ध हो सकेगा मेंस में, राइट। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखो चौथी और पांचवी ईसा पूर्व, चौथी और पांचवी ईसा पूर्व, अब याद करो सिकंदर का समय, जिस समय हम सिकंदर आया था, तो सिकंदर जो है यूनान से था, ग्रीक से था। तो ग्रीक लोगों ने चौथी और पांचवी सदी ईसा पूर्व जो है सिंधु नदी के नाम पे भारत का नाम जो है इंडस रखा था। सिंधु नदी के नाम पे इंडस रखा गया। उन्होंने सिंधु नदी को प्रोनाउंस किया इंडस के रूप में, और यही कारण है कि बाद में इसी इंडस को विकृत करके इंडिया कहा गया, राइट। तो सिंधु नदी के नाम पे उन्होंने भारत को इंडिया कहा, क्लियर है। तो यानी ये नाम जो है ग्रीक लोगों का दिया हुआ नाम है, यानी यूरोपीय लोगों का ये नाम दिया हुआ। और उसके बाद जो है फिर हमारे देश में जो यूरोपीय आए, खास करके सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी में जो है यूरोपीय इंडिया आए, तो उन्होंने भारत को इंडिया करके ही बुलाया। जो नाम ग्रीक के द्वारा दिया गया, जो नाम यूरोपीय के द्वारा दिया गया भारत को इंडिया, वही नाम फिर अंग्रेज जब आए तो उन्होंने भारत को इंडिया कहना शुरू किया, और इस तरह से एक बार फिर इंडिया फेमस हो गया। यानी जो है चौथी और पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर के जो अंग्रेज के आने से पहले तक इसे इंडिया नहीं कहा जाता था, ये भी याद रखना। हिंदुस्तान का प्रयोग ईरानी ने किया। और ईरानी क्या होता है ना कि वो जो सौ होता है, जैसे हम लोग सौ बोलते हैं सिंधु, तो सौ को हो बोलता है वो लोग, तो सिंधु को सिंधु नहीं बोल करके हिंदू बोला। और स्थान शब्द के लिए वो स्थान का प्रयोग करता है, जैसे स्थान वाक यानी जगह, स्थान के लिए वो स्थान शब्द का प्रयोग किया। यानी एक नदी के नाम पे, जैसे हम लोग आप बोलते हैं कि हिंदू धर्म के लोग हैं, तो हिंदू एक्चुअली जो है वो है सिंधु का ही विकृत रूप। ईरानी सिंधु को प्रयोग करने के लिए उन्होंने सिंधु नदी का प्रयोग किया। तो सिंधु को बोल करके नहीं, सिंधु वो सिंधु बोल नहीं पाते थे, तो सिंधु की जगह उन्होंने हिंदू बोलना शुरू किया, राइट। और हिंदू स्थान के लिए उन्होंने स्थान बोलना शुरू किया। इस तरह से हिंदुस्तान हमारे देश का नाम पड़ा जो यूनानी के द्वारा दिया गया। और तीसरा जो नाम है ये भारत है, जो पुराणों में मिल जाता है। बहुत सारे पुराण हैं, भरत पुराण है, विष्णु पुराण है, बहुत सारे पुराण में इसका नाम मिल जाता है। राजा भरत के नाम पे भारत नाम पड़ा, ये हम लोग जानते हैं। तो अब देखो, अब ये राइटर कहना है कि इंडिया क्यों नहीं कहना चाहिए और क्यों भारत कहना चाहिए, इसके संदर्भ में इन्होंने कुछ पॉइंट दिया। इन्होंने कहा है, राइटर का कहना है कि इंडिया में भारत के मजदूर और किसान का बोध नहीं होता है। यानी जब आप इंडिया कहते हैं तो औपनिवेशिक बात, औपनिवेशिक जो सोच है, औपनिवेशिक मानसिकता जो है, औपनिवेशिक समय जो है, उसका बोध होता है। आज भी हमें गुलामी का बोध होता है, इसलिए हमें इंडिया नहीं कहना चाहिए, हमें भारत कहना चाहिए या हिंदुस्तान कहना चाहिए। इंडिया कहने से बुर्जुआई व्यवस्था का बोध होता है, यानी समाज के जो अपर क्लास है, जो हमेशा दबे कुछ लोग पे शासन करने का प्रयास किया है, उसका बोध होता है इंडिया कहने से, इसलिए हमें इंडिया नहीं कहना चाहिए, हमें भारत कहना चाहिए, राइट। तो ये राइटर का अपना पॉइंट ऑफ व्यू है।
मेंस के लिए हमारा जो है आंसर संतुलित होना चाहिए। तो हम यहाँ पे कुछ तर्क आपको दे रहे हैं कि क्यों भारत को इंडिया कहना चाहिए। राइटर ने बताया क्यों भारत को इंडिया नहीं कहना चाहिए, हम आपको तर्क दे रहे हैं क्यों भारत को इंडिया कहना चाहिए। पहली बात तो ये है कि भारत के संविधान के आर्टिकल, आर्टिकल 1, जो पहला आर्टिकल, आर्टिकल 1 क्लॉज 1, भारत के संविधान जब आप पढ़ोगे, जो ऊपर का पृष्ठ है, मुख्य पृष्ठ है, उस पर लिखा हुआ भारत का संविधान और उसके जस्ट नीचे लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, यानी हिंदी में लिखा हुआ भारत का संविधान और नीचे लिखा हुआ इंग्लिश में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, यानी भारत के लिए इंडिया शब्द का प्रयोग किया है। और उसको जाकर के भारत के संविधान के अनुच्छेद 1 में स्पष्ट किया है कि इंडिया मीन्स भारत और भारत मीन्स इंडिया, राइट। तो भारत के संविधान के वन, संविधान के अनुच्छेद 1 के क्लॉज 1 में स्पष्ट किया गया है कि संविधान का जो आर्टिकल है वो कह रहा है, आ, कि भारत का मतलब है इंडिया, राइट। और इंडिया जो होगा वो राज्यों का संघ होगा, उस पर हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन आर्टिकल 1 में इंडिया इजकल टू भारत और Bharat is equal to India, Bharat India है, इंडिया भारत है, इसको स्पष्ट किया गया, राइट। सेकेंड पॉइंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि 1919 में जब आईएलओ की स्थापना हुई, 1918 में जब राष्ट्र संघ की स्थापना हुई और 1945 में जब यूनाइटेड नेशन की स्थापना हुई, ये तीनों ही वर्ल्ड क्लास ऑर्गेनाइजेशन थी जिसका भारत फाउंडिंग मेंबर है, जिसका भारत स्थापत, स्थापना, अ, स्थापना करने वाला सदस्य है, फाउंडिंग मेंबर है। और वहाँ पे जो है भारत का नाम, चूँकि उस समय में अंग्रेज हमारे यहाँ रूल करते थे, तो वहाँ उन्होंने नाम दिया इंडिया। अब मान लो भारत आज़ाद हो चुका है, भारत लिख सकता था कि चलो हम इंडिया नहीं, हम सिर्फ भारत मेंशन करते हैं। ऐसे कंडीशन में जो नया देश बना था पाकिस्तान, तो वो भी तो लिख सकता था ऐसे कंडीशन में कि पाकिस्तान मतलब इंडिया, वो लिख सकता था अपने संविधान में, वो मेंशन कर देता कि पाकिस्तान मतलब इंडिया, जो यूनाइटेड नेशन का फाउंडिंग मेंबर है, जो आईएलओ का फाउंडिंग मेंबर है, जो राष्ट्र संघ का फाउंडिंग मेंबर है। तो हमें इंटरनेशनल लेवल पे देखना था कि हम आईएलओ के मेंबर हैं और हम वही इंडिया है जो 1919 में थे। पाकिस्तान नया देश है लेकिन इंडिया वही है जो 1919 में आईएलओ का फाउंडिंग मेंबर है। क्लियर है कि भारत का नाम इंडिया क्यों कहा जाना चाहिए। देखो सेकेंड आर्टिकल, सेकेंड जो ये एडिटोरियल है और ये फोर्थ एडिटोरियल, दोनों को कंबाइन करके हम देखेंगे कि आत्मनिर्भर भारत का सपना कैसे साकार होगा।
सबसे पहले यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछा था, एग्जैक्ट मुझे क्वेश्चन याद नहीं था, लेकिन क्वेश्चन यह था कि क्या विनिर्माण के बिना भारत आगे बढ़ सकता है। मैं एक पिक्चर आपको दिखाता हूँ, उसके बाद हम डिस्कशन आगे बढ़ाएंगे। ओके, ये जो पिक्चर हमारे पास ये है जीडीपी में कंट्रीब्यूशन को लेकर के 1950 से लेकर के 2015-16 का डाटा है। देखो, एग्रीकल्चर सेक्टर में लगभग 50% से अधिक का योगदान था 1950 के दशक में, और वर्तमान में कितना हो गया, 20% से कम भी योगदान हो गया। लगभग एग्रीकल्चर में 17% का योगदान है। तो एग्रीकल्चर सेक्टर में हमने ड्रास्टिकली रिड्यूस किया है, जो प्राइमरी सेक्टर हमारे देश का उसमें काफ़ी कम हो गया है योगदान। जो आज़ादी आज़ादी के समय था देश में एग्रीकल्चर सेक्टर का योगदान जीडीपी में। डाटा क्लियर है। अब देखो, लगभग 30% के आसपास सेवा सेक्टर में योगदान था भारत का, और वर्तमान में लगभग 55 से 60% भी हो गया। लगभग 55% का योगदान भारत में सेवा सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर का हो गया है। जहां 30% से कम था 55% से अधिक हो गया है, यानी हमने सेवा सेक्टर में काफ़ी ग्रोथ किया है। सर्विस सेक्टर में इंडिया की जीडीपी काफ़ी बढ़ी है। अब देखो सेकेंड वाला पार्ट देखो, विनिर्माण सेक्टर लगभग 15% के आसपास योगदान था और लगभग अभी 27-28% के आसपास योगदान था। 50 वर्ष में जहां सर्विस सेक्टर काफ़ी बूम की, वहीं विनिर्माण सेक्टर यानी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर ने कोई विकास खास नहीं किया, बहुत कम मूव कर पाई है। तो इसको लेकर के जो हमारा यूपीएससी ने प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा था, क्या विनिर्माण के बिना भारत महाशक्ति बन सकता है? तो इसी क्वेश्चन को जो है इस एडिटोरियल के माध्यम से आज हम समझने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से ये एडिटोरियल इस क्वेश्चन के लिए रिलेवेंट हो सकता है। देखो, कोई भी देश का जो प्रोग्रेस करता है वो तीन स्टेज में करता है। पहले प्राइमरी सेक्टर पे फोकस करता है, उसके बाद सेकेंडरी सेक्टर पे फोकस करता है और उसके बाद टर्सरी सेक्टर पे फोकस करता है। भारत जो है सीधे प्राइमरी के बाद टर्सरी पे मूव कर गया, यानी भारत ने बीच में कभी भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे ध्यान नहीं दे पाया। और यही कारण है कि वर्तमान में आज हम चीन से बहुत सारा उत्पाद, इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पाद, जितना भी उत्पाद है मैक्सिमम उत्पाद जो है हम चीन से मंगाते हैं, और चीन का विनिर्माण सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर काफ़ी स्ट्रांग है, राइट। तो क्या सरकार जो आत्मनिर्भर की बात कर रही है अभी, उनका मेन फोकस है कि किस तरह से विनिर्माण को बढ़ाना चाहिए, किस तरह से देश में इंडस्ट्रीज को बढ़ावा दिया जाना चाहिए, किस तरह से देश में इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पाद किया जाना चाहिए, मोबाइल अपने देश में बनाना चाहिए। तो इनका सरकार का जोर है कि हमें ज़रूरत है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की, हमें आवश्यकता है कि हम एग्रीकल्चर सेक्टर पे जो डिपेंडेंसी है, बहुत सारे लोग उस पर काम करते हैं, तो उसको कम करें, जो छिपी हुई बेरोजगारी के हैं। तो डिस्कस करेंगे इसको लेकर डिटेल से।
देखो इस आर्टिकल में क्या दिया हुआ है, सबसे पहले उस पर जाते हैं। आर्टिकल में दिया हुआ है कि 1991 के बाद भारत में विदेशी व्यापार घाटा बढ़ा है। 2012-13 में 190 बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा था, जो काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है। एक बिलियन डॉलर में, एक बिलियन डॉलर में लगभग पचहत्तर सौ, सेवेंटी फाइव हंड्रेड करोड़ होता है। एक बिलियन डॉलर में पचहत्तर सौ करोड़ होता है, तो आप इसे कैलकुलेट कर सकते हो 190 बिलियन डॉलर में कितना अमाउंट होगा इंडियन करेंसी में। हालांकि थोड़ा सा घटा है, one four, one eighty four billion dollar हुआ है एटीन नाइनटीन में। भारत का व्यापार घाटा घटा है, लेकिन बहुत कम घटा है। व्यापार घाटा क्या होता है कि हम जो भारत में, भारत से किसी देश को निर्यात करते हैं, भारत से मान लो पचास रुपये का हमने सामान विश्व को निर्यात किया और विश्व ने हमें निर्यात किया सौ रुपये का, तो ऐसे कंडीशन में पचास माइनस हंड्रेड क्या होगा, माइनस फिफ्टी हो गया। इतना हमारा व्यापार घाटा है विश्व के देशों के साथ। पारंपरिक कृषि में रोजगार की संभावना कम है और सेवा सेक्टर में सीमित और घटते रोजगार के कारण जो है बेरोजगारी की समस्या बढ़ी है, राइट। इसके बाद जो है एक अन्य और इम्पोर्टेंट पॉइंट दिया हुआ है जिसको हमने कई बार डिस्कस किया है, एपीआई को लेकर के। एपीआई को कहा जाता है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। हमने कोई भी दवाई बनाया, मान लो एचसीक्यू हम दवाई बनाते हैं, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन, तो इसका जो इंग्रेडिएंट होता है, जिस इंग्रेडिएंट के आधार पे ये दवाई तैयार होता है उसे कहा जाता है एपीआई, जिसका 90% फीसदी हिस्सा हम चीन से मंगाते हैं। 1980 से लेकर 2014 तक जो ग्रोथ हुआ है उसका 66% हिस्सा, 66% उस ग्रोथ का हिस्सा महज ऊपर के लोग, ऊपर के सिर्फ 10% लोगों को प्राप्त हुआ है, यानी सिर्फ 33% हिस्सा, सिर्फ 33% हिस्सा 90% लोगों को प्राप्त हुआ। समझ सकते हो किस तरह का डिस्क्रिमिनेशन है देश में। 66% ग्रोथ का हिस्सा 10% लोगों को प्राप्त हुआ और 33% हिस्सा 90% लोगों को प्राप्त हुआ 1980 से 2014 तक के देश के ग्रोथ का। मौद्रिक नीति, मौद्रिक मजदूरी बढ़ी है 7 गुना, तो 7 गुना अगर मजदूरी बढ़ी है, मान लो 1990 के दशक में किसी व्यक्ति को 10 रुपये मिलता था, आज 70 रुपये मिल रहा है, तो महंगाई भी उस अनुसार से बढ़ा है। अगर 1990 में कोई वस्तु 10 रुपये की थी तो आज उस वस्तु का दाम हो गया 60 रुपये, राइट। तो महंगाई भी उस अनुसार से बढ़ा है, यानी वास्तविक मजदूरी जो बढ़ना चाहिए मजदूरों का, वो मजदूर का नहीं बढ़ पाया है। वास्तविक मजदूरी जो किसानों का बढ़ना चाहिए वो नहीं बढ़ पाया।
तो देखो क्या क्या सॉल्यूशन है। आत्मनिर्भर भारत क्या हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। कैसे? कि हमने पहले भी देखा है कि डॉक्टर वर्गीज कुरियन की लीड में प्रयास से भारत दूध के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बना। ऑपरेशन फ्लड हमने लाया था 1970 के दशक में। इसी तरह से एम एस स्वामीनाथन के प्रयास से भारत में और कृषि क्रांति आई, जिसे हरित क्रांति कहा जाता है, और भारत कृषि के सेक्टर में आत्मनिर्भर बना 1967 और 68 के समय में। तो राइटर का कहना है कि कुछ अगर हमें मान लो सजेस्ट करना होगा तो क्या सजेस्ट करना होगा, किस तरह से आत्मनिर्भर भारत बन सकता है। तो हमें बॉटम टू टॉप विकास पे काम करना होगा। और ये विकास का जो मॉडल है ये गांधी जी का मॉडल है। गांधी जी के ग्राम स्वराज अवधारणा का ये मॉडल है कि हमें गांव को डेवलप करना होगा, हमें गांव को डेवलप करना होगा, गांव को आत्मनिर्भर बनाना होगा, गांव को इतना आत्मनिर्भर बनाना होगा कि गांव में यूज करने वाला कोई भी वस्तु हो, गांव उसका खुद ही निर्माण करता हो। गांधी जी का कहना था कि गांव को पहले सशक्त बनाइए, गांव मिलकर जिला को सशक्त करेगा, जिला मिलकर स्टेट को सशक्त करेगा और स्टेट मिलकर के देश को सशक्त करेगा। तो ये गांधी जी का कॉन्सेप्ट था जिसको आज हम अपनाने की बात करते हैं। क्लियर है? दूसरा है कि मान लो जो मोदी जी ने एक स्टेटमेंट जारी किया, उन्होंने कहा था लोकल टू वोकल, यानी किस तरह से लोकल उत्पाद को हम बढ़ावा दें। तो आवश्यकता इस है, बात की है कि एमएसएमई सेक्टर गांव में ही लोगों को कौशलता प्रदान की जाए किसी वस्तु को उत्पादन को लेकर के, और उस वस्तु को जो है ई नेम के जरिए विश्व भर में पहुंचाए। सरकार इसकी जिम्मेदारी ले कि उसको जो है हमें विश्व के बाजार में उसको निर्यात करना है। इंडिया का जो आ, सिटी है, जैसे दिल्ली हो गया, जैसे मुंबई हो गया, वहाँ गांव के उस वस्तु को निर्यात करना। दूसरी और इम्पोर्टेंट सबसे बात यह है कि मिडल मैन को समाप्त करना। मान लो कि गांव में किसी उत्पाद को बनाने में अगर किसानों को अगर पचास रुपया लगता है, पता चलता है कि इसी उत्पाद को जो है जिसको किसान को महज पचास रुपये मिले, इसी उत्पाद को शहर में बिका जाता है दो हज़ार तीन हज़ार रुपये में। किसानों को कितना मिला, मजदूरों को कितना मिला, महज पचास रुपये। शहर में बेचा जाता है लगभग दो हज़ार में। तो ये जो मिडल मैन है वो उन्नीस सौ रुपये के आसपास का चपत लगाता है। इतना खर्च होता है मिडल मैन के पास। तो हमें मिडल मैन को भी समाप्त करना होगा। और इसी तरह से किसानों को खाद्य प्रसंस्करण से जोड़ना होगा। मान लो टमाटर का कोई मूल्य नहीं है, बहुत कम मूल्य है, लेकिन उसी टमाटर से जब जैम बनता है तो उस जैम का कहीं अधिक मूल्य होता है, राइट। तो जैम का जो मूल्य होगा उस मूल्य में भी किसानों को शामिल करने की आवश्यकता है। खाद्य प्रसंस्करण में किसानों को कुछ परसेंटेज लाभ देने की ज़रूरत है।
देखो यहाँ पे इसको भी क्लियर किया गया है इस न्यूज़ में कि विनिर्माण पे जोर देने की आवश्यकता है। हमें पता है कि कृषि में छिपी हुई बेरोजगारी है। भारत में 50% से भी अधिक श्रमिक कृषि में काम करते हैं, इतने श्रमिक की आवश्यकता नहीं है। तो जितना श्रमिक 50% से अधिक श्रमिक कृषि में लगे हुए हैं, उतना ही उत्पाद महज 10% किसान जो है वो लग के कर सकते हैं। यानी 50% से जो अधिक लोग कृषि में लगे हुए हैं, महज 10% लोगों के साथ उतना ही उत्पाद या उससे अधिक उत्पाद किया जा सकता है। तो ये जो रिमेनिंग 40% है उसको ज़रूरत है हमें विनिर्माण सेक्टर में काम करवाने की, विनिर्माण सेक्टर में रोजगार देने की, तभी हमारा देश जो है विनिर्माण में आगे बढ़ेगा, मेक इन इंडिया में आगे बढ़ेगा, आत्मनिर्भर भारत को समृद्ध रूप से प्राप्त कर पाएगा। क्लियर है? बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा जो है इस आर्टिकल का यही था कि किस तरह से विनिर्माण को हम प्राप्त कर सकते हैं और आज के समय में देश में क्या इशू है। ओह my God, 37 minute. Okay, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ आज। देखो इसको जाकर के खुद से पढ़ लेना किस तरह से हमारा फॉरेक्स रिजर्व देश में बढ़ रहा है, बढ़ने का क्या महत्व है और इसलिए बढ़ रही विदेशी मुद्रा क्यों बढ़ रहा है विदेशी मुद्रा, इसको लेकर के न्यूज़ दिया हुआ, एक बार आपको उसको खुद से जाकर के देख सकते हैं। इसको भी आप खुद से देख लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सरकार क्या कर रही है, कृषि मंत्रालय ने भारत में निर्माण होने वाले कुछ कीटनाशकों पे प्रतिबंध लगा दिया है उसकी क्वालिटी को लेकर के। तो ये कीटनाशक का जो संघ है, अब सरकार पे दबाव डाल रहे हैं कि आप एक तरफ कहते हैं कि हम विनिर्माण बढ़ावा देना चाहते हैं, आप एक तरफ कहते हैं कि हम आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देना चाहते हैं और दूसरी तरफ आप हमें प्रतिबंधित कर रहे हैं, देश में बने हुए कीटनाशक को प्रतिबंधित कर रहे हैं। ऐसे कंडीशन में चीन का बोलबाला होगा, भारत आत्मनिर्भर नहीं हो पाएगा, राइट। तो इसी को लेकर के ये दिया हुआ, एक बार देख सकते हो। यहाँ पे देखो एक पोर्टल की चर्चा है, बस आप ये याद रखना पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से है कि ये जो पोर्टल है स्किल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन पोर्टल, ये मिनिस्ट्री ऑफ स्किल के द्वारा कौशल विकास मंत्रालय के द्वारा लाया गया। याद रख लेना, स्किल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन पोर्टल ये कौशल विकास मंत्रालय के द्वारा लाया गया। देखो एक ये जो है न्यूज़ है, ईपीएफओ ने दो महीने के लिए किया 11,540 करोड़ का भुगतान। न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी ये डाटा आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन ये जो संस्था है ईपीएफओ, इसके बारे में यूपीएससी निश्चित तौर पर पूछ सकता है और पूछा भी है। ईपीएफओ मतलब क्या होता है? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन। तो यह जो है एक सरकारी संगठन है जहां इसके सदस्य को भविष्य निधि या पेंशन खाते का प्रबंधन किया जाता है, राइट। तो ये किस एक्ट के द्वारा रेगुलेट होता है, ये एक्ट याद रख लो, ये रेगुलेट होता है employee provident fund and miscellaneous provision act 1952 के तहत। एक तो ये याद रखना। दूसरा ये याद रखना कि ये जो है श्रम और रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत आता है। यूपीएससी नॉर्मली मिनिस्ट्री के नाम में आपको कंफ्यूज कर देगा, तो याद रखना ईपीएफओ आता है श्रम और रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1952 में हुई थी। बस इतना बेसिक कॉन्सेप्ट आप याद रखना, किस एक्ट के द्वारा इसकी स्थापना हुई है, किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, हेडक्वार्टर कहाँ है, राइट, इतना ही। देखो ये याद रख लेना, बांधवगढ़ इस तरह का, इस तरह का जब भी जिक्र हो किसी रिजर्व को लेकर के, किसी टाइगर रिजर्व को लेकर के, या मान लो आ, किसी उद्यान को लेकर के, तो उस उद्यान के बारे में थोड़ा सा आपको जानकारी होना चाहिए। बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व जो है वो एमपी में पड़ता है। यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से बस इतना इंपॉर्टेंट है, STATE PCS point of view से बस इतना इंपॉर्टेंट है कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ है, आपको एमपी में आता है। ओके, आज हमारे पास इतना ही न्यूज़ था। चलिए क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। देखो दिल्ली को संघ राज्य का दर्जा दिया गया सिक्सटी नाइन्थ संविधान संशोधन से। इसका आंसर क्या हो गया? इसका आंसर हो जाएगा डी, सिक्सटी नाइन्थ संविधान संशोधन, उनसठवां संविधान संशोधन से इसे दिल्ली को संघ राज्य का दर्जा दिया गया। दिल्ली में बहुत सारे प्रोविजन किए गए, एक आर्टिकल जोड़ा गया टू थर्टी नाइन ए, और दिल्ली को स्पेशल स्टेशन मिला, स्पेशल स्टेटस मिला, स्पेशल दर्जा मिला, और संघ राज्य का इसे दर्जा दिया गया। क्लियर है? अब देखो इसे कैसे पढ़ना, दैनिक जागरण को कैसे पढ़ना है, तो सिंपली जो है नॉर्मली न्यूज़ को अगर आपको पढ़ना है तो न्यूज़ को एक दिन में आप नहीं मतलब समझ पाओगे। अगर आपने यूपीएससी की तैयारी शुरू किया, हमारा वीडियो आप लगातार देखो, एक महीने देखोगे, दो महीने देखोगे, तीन महीने देखोगे, धीरे धीरे आपको पता चलता जाएगा कि कौन सा न्यूज़ इंपॉर्टेंट होता है, राइट। तो उस तरह से धीरे धीरे आपको न्यूज़ कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन सा पढ़ना इंपॉर्टेंट है और कौन सा छोड़ना इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता चल जाएगा। तो ये धीरे धीरे आपको पता चलेगा। जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, जैसे हमने डिस्कस किया आज जो कुछ डाटा के बारे में, एमएसएमई के बारे में हमने डिस्कस किया, तो इसके डाटा को जाकर के आप अपने नोट में जो है लिख सकते हो। दूसरी बात क्या है कि टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। जो ये पीडीएफ है, ये पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर देता हूँ आपको टेलीग्राम चैनल पे, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए आज हमारे पास इतना ही था, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार। Please do like, share and subscribe. Thank you.